हेलो स्टूरेंट्स आज अब हम देखने वाले क्लास 11 का जो हमारे कुश्चन अंसर हैं इंपॉर्टेंट उनके वह हम समझेंगे जिसका नाम है दा पोर्ट्रेट आफ लेड़ी तो पहला कुश्चन क्या है बेटा पहला है हाउ डिट तर नेरेटर ग्रेंड फादर अपियर इन दा पोर्ट्रेट हाउ डिट आ नेरेटर मतब जो लेख़क है उनके ग्रेंड फादर कैसे दिखते थे पोर्ट्रेट में जो ठस्टवीर टंगी भी थी इन दा पोर्ट्रेट ठान आरेटर's grandfather was wearing a big turban in the portrait जो तस्बीर थी the narrator's grandfather की narrator के दादा जी की was wearing a big turban जुन्होंने पड़ी सी पगड़ी पहन रखी थी and loose fitting garments और धीले धाले कपले पहने थे he had long white beard up to his chest और उनके दाढ़ी थी जो कि उनके chest छाती तक आती थी white और वो दाढ़ी कैसी थी सफेद थी he looked about hundred years old वो लगपक सौ साल के दिखाई देते थे अगला question है बेटा describe the happiest half hour of the day for the grandmother describe उस उन happiest half hour आधे घंटे जो थे अप दे दिन के जो आधे घंटे थे वो मैं आता जो ग्रेंड मदर थे उनके सबसे प्रसनता वाले तिन घंटों के बारे में बताना है उनको इन दा आप्टर नून दोपहर में दा ग्रेंड मदर relaxed for a while for a while to feed while to feed the sparrows in the branda in the afternoon दोपहर के समय the grandmother relaxed आराम करती थी for a while थोड़े समय के लिए to feed the sparrows जो चड़िया होती थी उनको पेट भरती थी in the branda branda में she sat broke bread into pieces वह रोटी की छोटे-छोटे टुकले करती थी and hundred of birds and hundred of birds flowed to her some of them sat on her shoulder and chirped क्या होता था बहुत सारी चड़िया आ जाती थी उड़कर और उनके कंधे पर बैठती थी and chirped और ची-ची-ची-ची किया करती थी she ever smiled वह हमेशा मुस्कुराती थी thus it was the happiest half power of the day for her यही सबसे प्रसनता के जो उनके घंटे होते थे वही होते थे दिन के सबसे ज्यादा उन्हें खुसी तभी मिलती थी जब वो चुड़ियों को उनका पेट भरती थी और वो आकर ची-ची-ची करके उनके ओपर बैठती थी अगला question है बेटा how did the narrator and the grandmother becomes good friend जो लेखक है और उसकी दादी माहें कैसे अच्छे दोस्त बन गए थे when the narrator's parents went to live in a city when जब जब narrator जो लेखक था उसके माता पिता सहर में रहने चले आते हैं he was lived with her grandmother और left वो उससे छोड़ा आते हैं किसके पास उसकी दादी मा के पास she helped him in air raising every morning वो उसकी मदद करती थी सुबा उठने में getting ready तयार होने में to go to school जाने में she also helped in preparing his lesson और उसकी मदद करती थी उसके पाठ को तयार करने में thus they become good friend इस तरह से वो अच्छे दोस्त बन गए थे आगे देखते हैं बेटा why could the grandmother not walk straight दादी मा सीधी तरह से क्यों नहीं चल सकती थी the grandmother could not walk straight जो दादी मा थी could not walk straight वो सीधी तरह से नहीं चल सकती थी because क्योंकि she was too old क्योंकि बहुत बुड़ी थी and stopped she used to keep her hand on back to maintain balance of the body और वो हमेशा अपना हाथ जो था वो अपने पीछे back पीट पर रखती थी जुक कर चलती थी देख्या होगा आप लोग और कि जैसे बुला कोई पर रखती चलता है इस तरह तो अपना पीछे हाथ रखती थी पीट पर इसलिए रखती थी क्योंकि उनके सरीर का जो संतुलन हो वो बराबर बना रहना चाहिए अगला question है बेटा how did the grandmother spend her time when the narrator went to university how did the grandmother spend her time तो दादी मां जब थी जब वो नेरेटर जो लेखक था वो विस्विद्याले पढ़ने चला गया था तो अपना समय किस परकार से नश्ट करती थी उसके बारे में पताना when the narrator went to university when the narrator जब लेखक went to university विस्विद्याले चला गया her grandmother उसकी दादी मां still recited prayer बराबर क्या करती थी बराबर अपनी प्रार्थना वो कहा करती थी and fed sparrows और चिडियों का पेट भरती थी she used to sing song of the home coming of various और जो भी आता था उसका एक वैरियर मतलब योद्धा के समान गाना गाकर उसका घर आने वाले को she used to वो किया करती थी to sing song गाना गाया करती थी of the home coming of various जो भी घर पर उनके आता था उसके लिए गाया करती थी why did grandmother keep one hand or her waist dadima अपना हाथ कमर पर क्यों रखती थी the grandmother was very old dadima बहुत बूड़ी थी she was slightly bent वह मतलब slightly bent सीधी तरस नहीं ख़़े हो पाना so she could not stand and walk in her in a straight state was she could not stand वह बराबर नहीं ख़़ी हो पाती थी and walk in a state और सीधी तरह से नहीं चल पाती थी मैनर सीधे तरीके से she keeps one hand or her waist वह अपना हाथ तेक रखती थी her waist अपनी कमर पर to balance her is tube अपने को बराबर संतुलित करने के लिए वो अपना हाथ कमर पर रखती थी अगला देखते हैं मीटा how could the grandmother be beautiful without being pretty mother beautiful without being pretty the grandmother never appeared to be pretty grandmother never appeared to be pretty वह कभी भी मतलब बहुत सुन्दर नहीं परतीत होती थी physically मतलब सारी रिग्रूप से she was never an attractive woman वह कभी भी किसी को आकरशित अपनी तरफ आकरशित करने वाली औरत नहीं थी but she a divine beauty in her noble quality लेकिन उनके अंदर क्या था divine एक अच्छा हिर्दे था पच्छे मतलब उस्रेस्ट उनके गुल जो थे वह बहुत अच्छे थे गे भरा spiritual जो आध्यात्मिक जो उनके अंदर आध्यात्मिक spiritual beauty मतलब आध्यात्मिक सुन्दर था थी so she could be beautiful without being pretty इसलिवा न सुन्दर होते हुए भी बहुत सुन्दर थी अगला last question देखते मेटा Was the narrator's grandmother once young and pretty if not why क्या narrator की दादी मा कभी जवान थी और सुन्दर थी if not यदि नहीं थी तो क्यों it was hard to believe यह कठिन है बहुत ही ज़्यादा कठिन है विश्वास करना that की the narrator's grandmother was once young की जो narrator था उसकी दादी मा कभी जवान थी and pretty सुन्दर थी the very idea was revolting यह बिचाय मतलब अलग था she had always wrinkled and pale face मतलब उनका जो चहरा थो उस पर जुरियां थी और चहरा में पीला था she had been looking the same terribly old lady वह एक बहुत पूरी औरत दिखती थी हमेशा से for the last 20 years किस्ते सालों से 20 साल से वो एक ही तरह से दिख रही थी no change was ever visible in her उनके अंदर किसी भी परकार का बतलाव बेश साल के बितर नहीं आया था इसलिए उस narrator को लगता था कि दादी मा सायद कभी भी मेरी दादी मा ऐसी सुन्दर नहीं होंगी क्योंकि 20 साल से वो जे उनको देखता आ रहा था तो उनका वैसा ही चेहरा था रिंकल जो जुरियों से और चेहरा पीला था इसलिए उसे हमेशा यहीं लगता था कि सायद दादी मा पहले इतनी सुन्दर ना रही हो तो आगे का बेटा अगले वीडियो में देखते हैं इतना उमीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा